बास्मती चावल बेचने वाले एक सेट की स्टेशन मास्टर से साठ घाठ हो गई सेट को आधी कीमत पर बास्मती चावल मिलने लगा सेट ने सोचा कि इतना पाप हो रहा है तो कुछ धरम करम भी करना चाहिए एक दिन उसने बास्मती चावल की खीर बनवाई और किसी सादु बाबा को अमंत्रित कर बोजन प्रसाद लेने के लिए परात्ना की सादु बाबा ने बास्मती चावल की खीर खाई दो पहर का समय था सेथ ने कहा माराद जी अभी आराम कीजिए थोड़ी दूप कम हो जाए फिर पधारियेगा सादु बाबा ने बात स्विकार कर ली सेथ ने सो सो रुपे वाली दस लाख जितनी रकम की गड़ी उसके कमरे में चादर में डख कर रख दी सादु बाबा आराम करने लगे खीर थोड़ी हाजम हुई सादु बाबा के मन में हुआ कि इतनी सारी गड़ी पड़ी है, एक दो उठा कर जोले में रख लू तो किसको पता चलेगा, सादु बाबा ने एक गड़ी उठा कर रख ली, शाम हुई तो सेट को आशिरवाद दे कर चल पड़े, सेट दूसरे दिन रूपे गिनने बैठा तो एक गड़ी दस हजार रूपे की कम मिली, सेट ने सोचा कि मातमा तो भागवत पुरुष थे, वो क्यों लेंगे, नोकरो की दुलाई पिटाई चालू हो गई, ऐसा करते करते दो पहर हो गई, इतने में सादु बाबा आप आउचे, तथा अपने जोले से गड़ी निकाल कर सेट को देते हुए बोले, नोकरो को मत पिटना, गड़ी मैं ले गया था, सेट ने कहा महराज, आप क्यों लेंगे, जब यहान नोकरो से पूस्तास हुई, तब कोई भैके मारे आपको दे गया होगा, और आप नोकर को बचाने के उदेश्चे से ही वापस करने आये है, क्य सादू ने सेट से कहा, तुम सच बताओ, कि तुम करल खीर किसकी और किसलिए बनाई थी, सेट ने सारी बात बता दी, कि स्टेशन से चोरी के चावल खरीता हूँ, उसी चावल की खीर थी, सादू बाबा, चोरी के चावल की खीर थी, इसलिए उसने मेरे मन में भी चोरी का बाव उत्पन कर दिया सुबह जब पेट खाली हुआ तो खीर का सफाया हो गया तब मेरी बुद्धी शुद्ध हो गई हे राम यह क्या हो गया मेरे कान बेचारे नोकरों पर नजाने क्या बीत रही होगी इसलिए तेरे पैसे लोटाने आ गया इसलिए कहते है कि जैसा खाव अन वैसा होवे मन जैसा पियो पानी वैसा होवे वानी जैसी सुद्धी वैसी बुद्धी जैसे विचार वैसे संसकार दो कर दो कर दो